तो इतनी है हो येह ने बहुत को बारा इसनी उनने कमये बचाने के लाने कमये लिए कमये दो ये सेक्सी बापा है सेक्सी बापा इसनी अंदर ये शिश्या बना के सेक्सी बापा तेको कुणra Jest जबड कर देको इसी कर दो वीडियो देख लिए आपने ये बाबा है जो की कथावाचक है जितेंद्र महराज इनका नाम है और इनकी एक करतूत पकड़ी गई है और इनको इनकी ही पत्नी ने पकड़ लिया महराज जी का ये वीडियो मध्यपरदेश के शाजापुर का है महराज जी खुद को कथावाचक कहते हैं इनकी जो शिशे हैं वो घर आए जाती हैं और बंद कमरे में लॉक कर के कमरा उनको ये सिखाते हैं कथा सुनाते हैं कथा वाचक ये बाबा जी हैं लेकिन बाबा जी की आई थी शामत तो बाबा जी की जो पतनी थी वो पुलिस को लेकर पहुँच गई रक्षा बंदन पर पत पकड़े गए पतनी को कहीं से खबर मिली और पतनी ने फौरण पुलिस को इतला की और पुलिस को इतला करने के बाद पतनी पुलिस समयत घर पहुच गई और जब घर पहुची तो कहानी कुछ अलगी थी ये बाबा जी पुलिस के सामने किस तरह से बचते हुए नजर आ रहे और जो महिला इनके साथ पकड़ी गई है वो कह रही है कि मैं शिशे हूँ मैं तो कथा सुनने के लिए आई थी एक बार फिर से देखें वीडियो पूरा तो इस तरह के जो मामले हैं वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं मद्यपरदेश से इस वक्त ये खबर सामने आई है और जो वीडियो सामने आया है उसमें खुलासा हुआ है एक और धोंगी बाबा का ये बाबा किस तरह से कथा के नाम पर घिनोने काम अंजाम दे रहा था और अब इस बाबा का परदा फाश हो चुका है आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुचाईए ताकि इस तरह के जो ढोंगी और फरेबी बाबा है इनका परदा फाश हो सके तो आजके इस वीडियो का मकसद आपको इसी तमाम तरह की जो चीजे हैं उनसे आगाह कराना है कि इस तरह के ढोंगी बाबाओं से जरा साफधान रहिए और सिर्फ साफधान ही मत रहिए इस तरह के बाबाओं पर नजर रखिए और नजर रखने के साथ साथ पास के पुलिस थाने को इतला जरूर दीजिए अगर कहीं कथा चल रही है तो उसकी नौलेज पुलिस को जरूर दे दीजिए आप क्योंकि पुलिस के संग्यान में होना चाहिए कि कहां कथा चल रही है क्योंकि पुलिस जरा जाच परताल तो कर ले कहीं कथा ही चल रही है या कथा के नाम पर इस तरह के बाबा गिनोने कामों को अंजाम दे रहे हैं वीडियो को जाद से जाद शेयर करिए